तो आज की इस वीडियो में हम कुछ चीज़ों के ऊपर बातें करेंगे। सबसे पहले उन लोगों के लिए जो एज ए फ्रेशर हैं और job ढूंढ रहे हैं किसी भी IT role पे या डिमांडिंग रोल पे। दूसरे वो लोग जिनको job लग चुकी है, अच्छा पैकेज है, लेकिन उन्हें आगे क्या करना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में हमारा यही गोल होता है एज ए स्टूडेंट कि ज़्यादा से ज़्यादा एक अच्छी job मिल जाए, ठीक है, और एक अच्छी job मिल जाती है उसके बाद नहीं पता। दूसरी वो लोगों के लिए वीडियो है जिनको job तो मिली है बट वो अपने job से खुश नहीं है, ज़्यादातर ऐसे लोग होंगे। अब इन तीनों ही चीज़ों को जो मैं शेयर करने वाला हूँ या जो भी चीज़ें मैं शेयर करने वाला हूँ, ये मैं खुद के एक्सपीरियंस से शेयर करने वाला हूँ जो मैं एक्सपीरियंस किए हैं पास्ट कुछ ईयर्स में। तो सबसे पहली चीज़ मैं बता देता हूँ, देखो मेरा जो एजुकेशनल बैकग्राउंड था वो मैकेनिकल का था। अब जब मैंने पढ़ाई पूरी की तब मुझे क्लियरिटी नहीं थी क्या करना था, उसकी वजह से मुझे काफ़ी थोड़ा सा इधर उधर फिगर आउट करना पड़ा कि क्या करना चाहिए। फाइनली मैंने काफ़ी चीज़ें ट्राई की, उसमें से एक चीज़ थी सैस, जिस पे मैंने अच्छा खासा ट्राई किया और लास्ट तक मैं उस पर बना रहा एंड clinical sas. फिर मैंने उस पर कुछ टाइम इस रोल पे job किया एंड फाइनली मैंने डिसाइड किया कि मैं कुछ और करूँगा, तो मैं फुल टाइम ट्रेनर बन गया। तो देखो सबसे पहली चीज़ तो अब मेरी पहली जर्नी से आपने क्या सीखा, मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड मैकेनिकल था, फिर भी मैंने कुछ ऐसा चूज़ किया जो उससे अलग था बट जो कि अच्छा था और मार्केट में जिस चीज़ की अच्छी डिमांड थी, स्टेबल भी है और काफ़ी सारी चीज़ें। तो मुझे उस चीज़ को फिगर आउट करने में पहली चीज़ टाइम लगा कि मुझे क्या करना चाहिए एंड उसके बाद उसको लेने में भी थोड़ा टाइम लगा। अब ये टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है एज़ पर आपकी स्पीड के ऊपर और कब आप कब फिगर आउट कर रहे हो, कॉलेज के दौरान, कॉलेज के बाद या कब। तो पहली चीज़ टाइम लगता है फिगर आउट करने में क्या करना है, फिर फिगर आउट करने के बाद उस चीज़ को पाने में टाइम लगता है। दूसरी चीज़ उस चीज़ को पाने में उसमें भी टाइम लगेगा। क्या कोई ऐसी चीज़ है जो क्विकली मिल जाती है? आज के टाइम पे वीडियोस में या हर जगह बहुत सारे लोग ऐसा कमेंट करते रहते हैं कि इस चीज़ में job नहीं मिल रहा। जैसे मुझे काफ़ी सारे कॉल्स आते हैं स्पेशली clinical sas के और अलग अलग भी। जैसे जावा जो सीख रहा है वो बोल रहा है सर मुझे जावा में Interview नहीं मिल रहा, जो पाइथन सीख रहा है सर मुझे पाइथन में नहीं मिल रहा, और जो clinical sas सीख रहा है जो वो मुझे पूछ रहा है कि सर clinical sas में Interview नहीं मिल रहा। यानी कुछ बच्चों को मिल रहा है, कुछ बच्चों का प्लेसमेंट हो रहा है और कुछ का नहीं हो रहा है। ये सिंपल सा फंडा है हर हर जगह। अब देखो जब job लेने की बारी आती है ना तो उसमें सबसे पहली चीज़ होती है पेशेंस। ये बहुत ज़रूरी है, चाहे वो मैं हूँ चाहे वो आप हो। और ये वीडियो आज की बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ कि मैं एक कुछ दिनों में एक चैलेंज स्टार्ट करने वाला हूँ। वो चैलेंज फोर मंथ्स का होगा और उस चैलेंज में मैं ट्राई करूँगा कुछ लैंग्वेजेस सीखने की। देखो एक सॉफ्टवेयर तो मुझे ऑलरेडी आता है, आप सभी को पता है, मैं उस पर ट्रेन कर रहा हूँ। तो बहुत लोगों को ऐसा होता है ना कि मतलब job नहीं मिल रही, ये हो रहा है, वो हो रहा है। ये मैं आपको चीज़ करके बताऊंगा, कोई चीज़ ज़ीरो से सीखने वाला हूँ मैं, कुछ चीज़ें आगे की वीडियो में रिवील करने वाला हूँ वो क्या चीज़ें हैं मैं सीखने वाला हूँ, क्या job लेके बताऊंगा। वो job मुझे करनी नहीं है टू बी ट्रू, बट मैं वो job क्रैक करके बताऊंगा, कुछ न्यू चीज़ें सीख के टेक्नोलॉजी की job, ताकि आपको पता चले, ठीक है। स्पेशली ये डेटा साइंस के रिगार्डिंग होगा, डेटा साइंस रिलेटेड रोल मैं क्रैक करूंगा, उसके रिलेटेड नॉलेज लेके या सॉफ्टवेयर की स्किल लेके। और टाइम ड्यूरेशन मैंने फोर टू सिक्स मंथ्स का मैक्सिमम रखा है, ये रेंज होगा। तो ये तो चलो ये आगे की प्लानिंग की बात हो गई। हम जो बात कर रहे थे, जब आप चीज़ें सीखते हो तो उसके बाद टाइम लगता है डिपेंडिंग अपॉन द एक्सपीरियंसेस. अभी आप मुझे पूछोगे सर अभी तो आपने बोल दिया कि चार से छः महीने में आप कुछ नया सीख के उस पर job लेके बताने वाला हो, आप कैसे चार से छः महीने में कर रहे हो और आप हमें बताते हो कि एक साल लग जाता है, छः महीने से एक साल लग जाता है सीखने और job लेने में, ऐसा क्यों? अब देखो, मैं इन चीज़ों को एक्सपीरियंस कर चुका हूँ पास्ट में। आप जो जर्नी शुरू करने वाले हो पहली बार, वो जर्नी मैं एक बार शुरू करके ख़त्म कर चुका हूँ। मैं एक चीज़ को सीख के और उस पर job ले चुका हूँ, यानी मैंने वो स्ट्रगल्स कर लिए, मुझे पता चल गया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस में मुझे पता है कि क्या क्या चीज़ें होने वाली है, क्या गलतियाँ होती हैं, उन्हें कैसे ठीक करना है एंड कितना टाइम लगेगा। तो मेरे केस में वो फास्ट है, आपके केस में पहली बार कर रहे हो। और दूसरा सिंपल सा फंडा है, किसी भी स्टूडेंट को स्टार्टिंग में दिक्कत आती ही आती है, वो कोई भी हो, चाहे वो कॉलेज में टॉपर ही क्यों ना हो, कोई भी न्यू चीज़ अगर सीख रहे हो, उस पर एंट्री करने का सोच रहे हो तो दिक्कत आती है। And coming to third thing कि आपको तीसरे वो लोग जिनको job अच्छी मिल चुकी है, आपने मेहनत वेहनत कर ली, मन लगा के कर लिया, अब आप आगे कुछ सोच रहे हो कि job में ही मैं अपग्रेड करूँ या आगे कुछ और करूँ। तो देखो, job में अगर अपग्रेड करना चाहते हो या अपग्रेड करूँ कि ना करूँ या क्या सीखूँ, ये क्वेश्चंस भी होंगे आपके दिमाग में कि मैंने एक चीज़ सीख ली, अच्छी job ली है तो मुझे आगे क्या करना चाहिए। देखो, अगर एक अच्छी चीज़ सीख ली है, उस पर job मिल गई है, जैसे कि हम clinical sas की बात करें तो आपने उसमें सैस सॉफ्टवेयर सीख लिया है, उस पर आपको अच्छी job मिल गई, तो आगे क्या करना चाहिए? आप अपने सराउंडिंग में देखते रहो। जैसे कि देखो, सैस पे या clinical sas रोल पे आप एक्चुअली करते क्या हो? डेटा एनालिसिस, ये सभी को पता है। अब डेटा एनालिसिस करते हो तो देखो डेटा एनालिसिस के कितने और टूल हैं। आर है, धीरे धीरे कंपनीज ट्राई कर रही हैं आर का यूज़ करें, ठीक है। रिप्लेस कुछ नहीं होगा किसी से, वो मत घबराओ। और मैं आपको रिसेंटली बता दूं, मैंने रिसेंटली are को थोड़ा बहुत मतलब देखा है और समझा है। मैंने देखा कि वेरिएबल्स कैसे क्रिएट करते हैं, ऑब्जर्वेशंस। तो वेरिएबल्स में कैसा होता है, एक डिफरेंस मैं बताता हूँ। आर में वेरिएबल केस सेंसिटिव होते हैं, यानी अगर आपने नेम कैपिटल में दिया है तो आपको कैपिटल में ही उसको कॉल करना पड़ेगा वापस। जब भी उसको कॉल करना है तो कैपिटल में ही लिखना पड़ेगा नेम वेरिएबल को। वेर एल्स सैस में क्या होता है कि वो केस सेंसिटिव नहीं होता, आप किसी भी केस में उसको वापस कॉल कर सकते हो। आर में अलग है। तो ये थोड़ा सा मुझे कॉम्प्लिकेटेड लगा, बट काफ़ी चीज़ें अच्छी भी लगी, ईजी भी लगी। अभी मैं जैसे जैसे आगे उसमें बढ़ता जाऊँगा मैं आपको आपको बताऊँगा। और जैसे मैंने बताया एक चैलेंज भी स्टार्ट करने वाला जिसमें स्पेशली मैं बताऊंगा कि कैसे मैं फोर या सिक्स मंथ के अंदर मैं एक Interview क्रैक करके बताऊंगा ज़ीरो से सीख के। और जो सैस programmer है, जो ऑलरेडी सैस पे काम कर रहा है, उसके लिए आर कोई डिफिकल्ट नहीं होने वाला। ये मेरे एक्सपीरियंस से मैं बता रहा हूँ, मैंने भी रिसेंटली are को देखा है, मुझे पता चला कि ये उतना डिफिकल्ट नहीं है। यानी एक बार जिसको प्रोग्रामिंग आ जाती है उसके लिए उतना डिफिकल्ट नहीं होता। तो अगर आप अभी clinical sas रोल की तैयारी कर रहे हो तो प्राइमरी लैंग्वेज आपकी सैस होनी चाहिए, उसके ऊपर job मिलने के बाद आप कुछ और चीज़ें भी सीख सकते हो, जैसे कि मैंने आर बताया। तो आपको ऐसा देखना चाहिए, देखो एक कंपनी आपको पे कर रही है तो क्यों पे कर रही है? क्योंकि आपके पास एक अच्छी स्किल है। अगर आप कंपनी में job लग गई, आप पाँच साल हो गए, दस साल हो गए, अगर आप अपने स्किल को अपग्रेड नहीं कर रहे, कुछ नया नहीं सीख रहे, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके job में न्यू चीज़ें आ रही हैं, आप रिप्लेस हो रहे हो, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आप नई चीज़ें नहीं सीख रहे हो तो आप पीछे जा रहे हो। अब देखो, अगर आप ऐसे कुछ ऐसे बंदे होते हैं जो मन लगा के खुद से ही सीखते हैं और काम करते करते भी सीख जाते हैं, कुछ ऐसे बंदे होते हैं जो मन लगा के नहीं करते, नहीं सीखते। सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है, मान के चलो, that is reality in corporate. Sixty seventy percent population job मिल गई, बस करते रहो, जो चल रहा है चलने दो। बट देखो, जो चल रहा है वो चलने दो, आपको कब तक चलने देना चाहिए? ज़्यादा ज़्यादा पाँच साल, ज़्यादा ज़्यादा दस साल। दस साल और पाँच साल में आपको उसी रोल पे नई चीज़ सीखनी चाहिए। जैसे कि सैस के साथ आर हो गया, तो इन फ्यूचर अगर कंपनी उसका भी यूज़ कर रही है तो आपको थोड़ा बहुत आता होगा तो ईजी पड़ेगा। वैसे तो काफ़ी ईजी पड़ता है क्योंकि एक लैंग्वेज डेटा एनालिसिस आती है, दूसरी सीखना ईजी पड़ता है। तो अपने आप को पाँच साल या दस साल में तो आपको अपग्रेड करना ही चाहिए। उससे पहले कर सकते हो तो उससे पहले भी करो। अपग्रेड यानी ऐसा नहीं कि सीख लो बहुत सारा दिन रात सीखते रहो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। थोड़ा थोड़ा करके कुछ ना कुछ सीखते रहो, डोमेन नॉलेज लेते रहो, टूल नॉलेज लेते रहो। जिस डोमेन में, जैसे क्लिनिकल डोमेन हो गया, सो क्लिनिकल डोमेन में कैसे चीज़ें चल रही है वो ले सकते हो। टूल में कौन कौन सी टूल्स मतलब यूज़ की जा रही हैं अपार्ट फ्रॉम सैस, वो नॉलेज ले सकते हो। क्या चल रहा है इंडस्ट्री में वो नॉलेज ले सकते हो। ऐसा नहीं कि पूरा दिन रात करते रहो। अब एक और चीज़ बताता हूँ, आप आगे जाके भी ऐसा सोचते हो ना कि job के सिवा, क्योंकि मैंने job छोड़ के उसके बाद अभी मैं फुल टाइम ट्रेनर बन गया, तो आप job के सिवा भी कुछ भी लाइफ में करने का सोचते हो ना, वहाँ पे सबसे पहली चीज़ एंट्री बैरियर होता है थोड़ा सा, उसको शुरू करना थोड़ा मुश्किल होता है, चाहे वो job लेनी हो चाहे कुछ भी करना हो लाइफ में। दूसरी चीज़, आपने शुरू कर दिया तो उसको रिटेन करना, वो फ्लो को बनाए रखना, नॉलेज को बनाए रखना। तीसरी चीज़, उसको बनाए रखने के साथ आपको अपग्रेड करना, अपग्रेड बहुत ज़रूरी है। चाहे आप खुद कुछ करो, चाहे आप job करो, अगर आपको अच्छे पैसे कमाने हैं लाइफ, अच्छे पैसे मीन्स आपको टॉप थर्टी परसेंट में रहना है मार्केट के, आप चाहते हो आपका करियर अच्छा हो, अच्छी चीज़ें कर पाओ लाइफ में, तो अपग्रेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। चाहे आप job करो, चाहे आप job के सिवा कुछ भी करो, यानी जो काम कर रहे हो उसमें आपको अपग्रेड करना चाहिए, उसमें आपको सीखना चाहिए, उसमें आपको आसपास देखना चाहिए कि मैं जो कर रहा हूँ उसके सिवा और क्या चल रहा है। तो अपग्रेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब कंपनीज़ के केस में ये चीज़ अलग हो जाती है। कंपनी क्या करती है कि एक टैलेंटेड कैंडिडेट को रख लेती है। तो उन्होंने क्या किया कि कंपनी में समझो कि कोई एक बंदा है, अगर आप कंपनी ऑन कर रहे हो तो चीज़ अलग हो जाती है क्योंकि आपके पास बहुत सारे लोग हैं जो टैलेंटेड हैं। लेकिन जब तक आप एक खुद बंदे हो जो ग्रो कर रहा है लाइफ में, जैसे कि सब ज़ीरो से करते हैं, तब तक आपको खुद में वो स्किल्स लानी पड़ती है टाइम टू टाइम। एक टाइम बाद आप 10 साल 15 साल बाद या जब भी आपको मन करे, आप फिर टैलेंटेड लोग भी रख सकते हो अपने पास, क्योंकि अब आपका टैलेंट बहुत ज़्यादा है, 10 साल का एक्सपीरियंस, 15 साल का एक्सपीरियंस, तो आप खुद की कंपनी क्रिएट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो और अपने साथ टैलेंटेड लोग रख सकते हो जो time to time skill upgrade करें और इफ़ेक्टिव चीज़ें ले आएँ। फिर आपका नॉलेज अगर थोड़ा सा नॉमिनल होता है, कम भी होता है, ऑलरेडी 10 साल का नॉलेज जो होता है वो आपके लिए इनफ हो जाता है, अब अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं। इनिशियल जो फेज़ होता है ना, सबसे पहले जो एंट्री, पहले तो चीज़ चूज़ करना, कोई एक चीज़ चूज़ करना, फिर उसमें मन लगा के करना, जंप नहीं करना। इधर उधर काफ़ी लोग जंप कर देते हैं। और कभी भी कोई चीज़ सीख लो ना तो तर्क मत करो। तर्क यानी मतलब बहुत लोग अरे इसमें कैसे होगा, वो कैसे होगा, ये कैसे होगा, वो कैसे हो गया। आपने मान लिया तो हो गया, अब नहीं होना। आपने बोल दिया कि नहीं हो रहा, नहीं होगा तो हो गया। कोई आपको समझाने तो नहीं आएगा कि बेटा तेरा होगा। आप मान लो नहीं होगा तो नहीं होगा, सही में, that is reality. आप जिस दिन अपने दिमाग में डाल दोगे कि नहीं होगा मेरा, खुद ही इतना कॉन्फिडेंस और नहीं पे तो कोई और क्यों आपको कॉन्फिडेंस देना आएगा कि होगा। हर कोई अपना काम कर रहा है, जैसे आप अपना काम करते हो, जैसे आप कंपनी में काम उतना ही करते हो जितना काम के लिए पड़ी है, शायद कभी कभार मन लगा के कर देते हो, वैसे हर कोई अपना काम कर रहा है। हाँ, जो लोग वो काम कर रहे हैं जिनको पसंद है तो शायद मन लगा के करते हैं, ये एक डिफरेंसेस है। खुद पे कॉन्फिडेंस रखना थोड़ा ज़रूरी है, जंपिंग माइंडसेट नहीं रखना है, बहुत जल्दी किसी चीज़ से किसी चीज़ पे जंप नहीं करना है। मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। आज से कुछ साल पहले जब मैं मेरी जर्नी स्टार्ट कर रहा था तो लिटरली मुझे सैस में उस टाइम पे मतलब मार्केट अच्छा नहीं था, तो उस टाइम पे मुझे शायद एक साल या उससे थोड़ा सा ऊपर टाइम लग गया। एक टाइम ऐसा आया कि मैं तब कुछ और सोचने लगा। एक आपको पता होगा सैप करके भी सॉफ्टवेयर है, मैं उसकी वीडियोस बनाता हूँ, बनाता हूँ मीन्स बनाई थी पास्ट में, अब नहीं बनाता क्योंकि अभी मैं फुल्ली clinical sas में एंगेज हूँ, उसकी ट्रेनिंग से लेके और काफ़ी सारी चीज़ें। तो वो सैप का भी मैंने सोच लिया था और एक टाइम ऐसा था, बट फाइनली मैंने अपना दिमाग रखा कि मैंने सैस को उस टाइम पे सोचा कि मैंने इतना टाइम कंट्रीब्यूट किया है, एक साल जितना धीरे धीरे करके जैसे भी इधर उधर करके, क्यों ना मैं इस पर ही थोड़ा और ध्यान लगाऊं। और फाइनली मुझे एक साल बाद थोड़ा टाइम हुआ होगा, एग्जैक्टली मुझे ड्यूरेशन याद नहीं, मुझे मिल गया। और एक बार मिल गया तो फिर उसके बाद मुझे ग्रोथ मिली। पहली job में मुझे ग्रोथ नहीं मिली थी, उसके बाद मुझे ग्रोथ मिली काफ़ी अच्छी। उसके बाद काफ़ी और ऑफर मिले, three X, four X, five X offer मिले। उसके बाद फाइनली एक ऐसा टाइम आया कि मैंने job क्विट कर दी। क्यों क्विट की, उसका सिंपल सा रीज़न था, देखो मेरा ऐसा मानना है कि जो मन करता है वो करो। तो मैंने job को क्विट किया, प्रोफेशन को क्विट नहीं किया। ठीक है, मैं वही काम अब clinical sas ट्रेनर बन के मैं खुद से कर रहा हूँ। अभी मैं सोचता हूँ जो चीज़ें आपके मन करती है और मुझे ये सूट करता है, मुझे ऐसा लगता है सूट यानी मुझे वो पसंद है। अब सूट करेगी ना करे किसी और के उससे प्रोस्पेक्टिव से, बट मुझे वो अच्छा लगता है ट्रेन करना, गाइड करना, बताना। अब मेरे पास एक अच्छा नॉलेज है जिसकी मार्केट में अच्छी डिमांड है, तो मैं उस पर कर सकता हूँ और मुझे ये चीज़ पसंद है, तो ये मेरे लिए थोड़ा सा प्लस पॉइंट हो जाता है, क्योंकि आपको सिखाना पसंद हो और आपके पास कुछ और ऐसा नॉलेज हो जो अच्छा हो तो वो प्लस हो जाता है। मतलब ये मेरे लिए एक अच्छी चीज़ है और ऐसी सभी के लिए होता है, आप सभी के लिए भी। बट कहने का मतलब ये है कि सभी की भी जर्नी ऐसी ही होने वाली है। अगर आप बहुत टॉप टेन परसेंट में नहीं आते, आप कॉलेज से ही सब कुछ अच्छा कर रहे हो, अगर आप कॉलेज से ही सब कुछ अच्छा कर रहे हो, टॉपर हो, तो भी शायद प्रॉब्लम हो सकती है। I believe top ten को प्रॉब्लम नहीं आती, बाकी जो मैंने जर्नी बताई थोड़ी बहुत, वो नाइन्टी परसेंट के लिए सबके लिए ऐसी ही जर्नी होने वाली है। और काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, और कमेंट में आपको कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो। एंड मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।